आप सभी को प्रणाम आज इस वीडियो के माध्यम से आप जानेंगे फेस पैक बनाने की आसान सी विधी बहुत इफेक्टिव और बहुत ही सरल तरीके से फेस की सुंदरता हर विक्ति की प्रात्मिकता है इसके लिए हमने पहले भी एक वीडियो बनाई है कि फेस को सुंदर करने के लिए आप कौन-कौन से योग करें उस वीडियो को आप हमारी यूट्यूब चैनल योग गुरु राजेस के माध्यम से आप देखें और उन योग क अभ्यासू को भी करें और इस वीडियो में जो मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन-कौन सी आप हरबल चीजों को लें और फेस पैक बनाएं जिससे आपका फेस ब्लो करें फेस पर जुरिया हो फेस पर केल वहां से और दाग धब्बे किसी भी तरह की हो सभी में ये काम कर करता है और बहुत ही जब वर्दस्त इसका एफेक्ट आएगा आपको करना क्या है आपके घर में सबके दाल सबके घर में हैं तो आपको एक चमच मसूर लाल वाली जो मसूर होती है एक चमच मसूर की दाल ले लें एक चमच चवने की दाल लें और एक चमच चावल एक मच उड़त की दाल इनको पांचों चीजों को आप एक कटोरी दूद में भीगा दें कि 10-12 गंटे पहले आप भीगा दीजी अगर आपको सुभे के समय लगाना है तो रात को भीगो दें रात को लगाना है तो सुभे भीगने के बाद आप इसको पेस्ट कर लें कि पेस्ट आप सिलबटे पर करें अच्छे से इसको मर्दन करें ऐर्वेद कहता है मर्दनम गुन वर्तण अगर आप अच्छे से इन्वट्टे पर उसको दीरे-दीरे रगड़ते हैं तो उसके गुन बढ़ जाते हैं नहीं तो Insert मिक्सी सब के पास आपके अवेलेबल है आप मिक्सी में भी उसको पेस्ट बना लें अब इस पेस्ट को आप अपने फेस पर लगाएं कम से कम एक घंटा लगा रहने दें और फिर दीरे-दीरे हलके-हलके मसाज के साथ उस दाल के पैक को आप उतार दीजिए अच्छे से पानी से मूद होईए और उसके बाद फिर आप ग्लिसरीन और गुलाव जल्व मिलाकर अपने फेस पर लगा लीजिए किसी भी तरह का कोई दाग धबा आपके फेस पर नहीं रह सकता ये एक बहुत हेल्दी स्किन को पाने का एक बहुत सरल तरीका है इस पैक से आप नहा भी सकते हैं साबुन की जगहे आप इसको इसको इस्तिमाल कर सकते हैं और बहुत तरह के जो लुभाव ने विज्यापन देखकर आप अपने पैसे को विष्ट करते रहते हैं उससे आप बस सकते हैं आप अपने घर पर ही बहुत आसानी से इसका उपयोग करें और इसका लाग उठाएं आपको जो भी फाइदे हों आप मुझे कमेंट स्पोक्स में जरूर लिखें और इस वीडियो को अधिक शदिक आप शेयर जरूर करें अंत में जिनको बहुत अधिक कील मुहासे बहुत अधिक फोड़े फुनसी निकलते हैं कुछ लोग ऐसे होते जिनको बहुत जादा फुनसीया रहती हैं चीहरे के उपर वो इस सी पैक में थोड़ा हल्दी लगबग आधा चमच हल्दी ले लें कच्ची हल्दी मिल जाएं तो बहुत ही बढ़िया है नहीं तो जो आपके घर में हो आप उसको डाल लीजिए और थोड़ा नीम का पाउडर नीम के पत्तों का पाउडर आप करके रख लें मार्किट में भी मिल जाता है तो उसको भी आप इसमें मिलाकर उसको लगाए तो जितने भी फोड़े फुनसी जो बैक्टियर इंफेक्शन जो रहते हैं फंगल इंफेक्शन आ जाता है वो भी इससे ठीक हो जाएगा तो आप इसका प्रियोग करें और इसको सभी को शेयर करे जो लोग अपने पैसे सोंद्रिय प्रशाद दिनों पर लुटाते रहते हैं, मल्टिनेशनल कम्पनियां, बहुत सारा पैसा लुट कर यहां से बाहर चला जाता है हमारा पैसा, पैसा भी आपका मचेगा, हमारा देश सम्रिद्ध होगा, तो आप अपने नैच्वल फेस्पेक को प्रियोग करें, घर पर बना कर प्रियोग करें, तो आप सभी के लिए बहुत-बहुत सुब कामना हैं, और जिन्होंने हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया, वो चै सब्सक्राइब करिए योग गुरु राजेश चैनल को और बैल आइकन को प्रेस कीजिए, हमारी लेटिस्ट वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए झालमिंदे प्लिए नहीं के लिएकाईब कर दोड़रा पुरु एलग।